कि समिधान विरोधी कौम हैं जो समता को नकारते हैं वो लोग जो पूरे शासन कंत्र पर कबजा जमा के बैठे हैं पिछडे वे लोगों को एक सम्मान पूर्ण स्थान दिया जो समिधान के द्वारा सम्मानित हुए आज वो समिधान के विरोध में उन विरोधियों के पाले में बैठ करके अपने स्वार्थ को पूर्ण कर रहे हैं हमारे देश में दो विजारधाराएं पैरलल चल रही हैं अंग्रेजों ने भारत सरकार अधिरियम 1935 लागू किया भारत के समिधान निर्मान कश्रे डॉक्तर बियार अंबेटकर को दिया जाता है मामानवो को बंदन करते हुए आदर्निय मंच और सदन में उपस्तित मूलनिवासी बहुजन समाज के सभी प्रबुद्ध साथी सभी को मेरा जै भीम जै मूलनिवासी जै भारत जै समिधान आज प्रबोधन सत्र क्रमांग पाँच जो बाम सेफ का रास्टी 40 वा रास्टी अधिवेशन जो की हम गोल्डन जुबली के रूपनम यहां सेलिब्रेट कर रहे हैं और इस सत्र में जो विशय रखा गया है पिछड़े वर्क के नेताओं की सविधान विरोधियों के साथ सांट गाड क्या करें इनके साथ यह जो विशय जो की वर्तमान परिस्तिती बहुत ही विकट है और इसके उपर हमारे संगठन ने बहुत मन्थन करके यह विशय आपके लिए प्रबोधन के लिए यहां पर रखा है हम यदि देखें इसमें की समिधान विरोधियों कौन है इसको हमें आइडेंटिफाई करना है जो समता को नकारते हैं वो लोग जो पूरे शासन तंत्र पर कबज़ा जमा के बैठे हैं ऐसे समिधान विरोधियों और दूसरा पक्ष है पिछडा वर्ग समिधान ने आर्टिकल पंदरा चार और सोला चार में सैक्षनिक और सामाजिक रूप से पिछडे हुए लोगों को एक सम्मान पूर्ण स्थान दिया जिन्हें बैकवर्ट क्लास अफ सिटीजन कहा वही जो समिधान के द्वारा सम्मानित हुए आज वो समिधान के विरोध में उन विरोधियों के पाले में बैट करके अपने स्वार्थ को पूर्ण कर रहे हैं जो समिधान विरोधी है जो सम्ता को नकारते हैं मतलब हमारे देश में दो विचारधाराय पैरलल चल रही है एक यथा इस्थितिवादी और दूसरी परिवर्तन वादी यथा इस्थितिवादी जो विचारधाना है जब समिधान लागू नहीं हुआ था उसके पूर्व इस देश में कैसा साशन था ये हमें पता है राजनेतिक और आर्थिक शेत्र में अंग्रेजो का साशन था लेकिन सामाजिक और आर्थिक शेत्र में मनुष्मनित का दंड विधान था जब अंग्रेजो द्वारा सत्ता का हस्तांतरन किया गया तो ये सत्ता इन ब्राह्मन वादियों के हाथों में आई और उन्हें लगा कि हम फिर से इस भारत के मूल निवासियों को मनुष्मनिती के दंड विधान से उन्हें दंडित करेंगे लेकिन अंग्रेजो ने भारत सरकार अधिनियम 1935 लागू किया और उस नियम के अंतरगत भारत के समिधान निर्मान कश्रे डॉक्टर बियार अंबेटकर को दिया जाता है जो की मनुष्मृती के अनुसार चोथे वर्ण में आते है तो भारत का जो समिधान है 26 नवंबर सन 1949 को अधिनियमित किया गया इसके एक दिन पूर 25 नवंबर सन 1949 को समिधान सभा में बाबा साहब ने एक संदेश दिया था समिधान चाहे जितना भी अच्छा हो बहुत बुरा साबित हो सकता है यदि उसका अमल करने वाले लोग बुरे होंगे समिधान चाहे जितना बुरा हो सकता है वह अच्छा साबित हो सकता है यदि उसका पालन करने वाले लोग अच्छे होंगे ठीक इसके पांच दिन बाद 30 नवंबर सन 1999 को RSS के मुख पत्र और्गिनाइजर उसमें समिधान के विरोध में एक समपादी की चापा गया और उसमें कहा गया कि ये जो भारत का समिधान है उसमें भारती जैसा कुछ भी नहीं है क्योंकि इसमें मनु का दंड-विधान शामिल नहीं किया गया है समिधान के अनुच्छे 13 ने मनु के दंड-विधान को खत्म कर दिया और जो ब्रामनों की स्रेष्टता थी उसके गुरूर को भी नस्ट कर दिया तो इन्हें तकलीफ होना वाजिब है कि जो वर्चस्व उन्होंने समिधान लागू होने के पहले तक इस देश पर बनाए रखा था वो वर्चस्व समिधान के लागू होते ही वो धड़ाम से वो जमीन पर गिर गया और इस तरह से जो है 26 जन्वरी सन 1950 को भारत एक लोकतांत्री गणराज बनने की राह पर अग्रसर हो गया 1959 में से लेकर 1950 और जो इंकावन वाला समय है उस से लेकर के वर्तमान तक देश में समिधान विरोधियों का ही इस देश पर कबजा है सासन सत्ता पर उन्होंने कबजा जमाया हुआ है और समय समय पर ये सविधान विरोधि अपने मनसूबे जाहिर करते रहते हैं सविधान विरोधि जो मनसूबे हैं के कभी वो सविधान की प्रतिया जलाते हैं तो कभी वो मुल निवासियों पर अन्याय अत्याचार करते हैं हमारी मा बहनों का बलातकार करते हैं तो ये जो है इनके लिए एक खेल है क्योंकि मनु के दंड विधान में यही प्रावधान था कि यदि उसने सिक्षा लिए वो मंत्र उचारण कर रहा है तो उसकी जीब काड़ दो यदि वो सुन रहा है तो उसके कान में पिगला हुआ सीसा डाल दो और यदि वो मुझ से समिधान ने खत्म कर दिया तो लोक तंत्र में हम देखते हैं कि जो लोक तंत्र है जिसमें बाबा साहब ने लोक तंत्र की परिभाशा दी थी उन्होंने कहा था साशन की ऐसी पद्दती जिसमें बिना रक्त की एक बून भी बहाये लोगों के जीवन में आर्थिक और जो बदलाव है उसकी बयार्व है ये ऐसी साशन पद्दिती लोकतंत्र है तो बहुजनों का साशन शत्ता में राज होना चाहिए ये हमारा बामसेफ समय समय पर ये प्रस्ताव हम रखते हैं और ये होना चाहिए लेकिन हम जो है देख रहे हैं कि इस देश पर जिन समिधान विरोधियों ने कबज़ा करके रखा है वो जो अल्पजन है वो उन बहुजनों को गुलाम बना कर रखे हुए है इसके लिए बाबा साहिब ने हमें आगाह किया था कि भले ही हम बहुजन है लेकिन अगर हम एक लक्ष एक विचारधारा और एक पहचान के साथ जागरोक और संगठित नहीं हुए तो संगठित और जागरोक अल्पजन हम पर भारी पढ़ने वाले हैं A conscious and determined minority always creates conditions in its favor over an amorphous and ignorant majority लक्ष हीन असंगठित और गैर जागरोक बहुजनों के उपर जागरोक और द्रड़ संकल्पित अल्पजन परिस्थितिया हमेशा अपने पक्ष में पैदा कर लेते हैं और इसी का परिणाम है कि 15 अगस्त सन 1923 को हमारे देश के प्रधान मंत्री मानिये नरेंद्र मोदी जी की आर्थिक सलाकार परिसद के अध्यक्ष बिबेक देबराय ने एक अख़बार में नए सविधान की मांग करते हुए लेख लिखा और उसमें उसने कहा कि इस सविधान में बहुत सारे संसोधन हो चुके है इस सविधान में ऐसा कुछ भी नहीं है क्योंकि ये आपनिवेशिक विरासत भारत सविधान भारत सरकार अधिनियम 1935 है इसलिए नया सविधान नय सिरे से लिखा जाना चाहिए ये ताकत ये हिम्मत इन सविधान विरोधियों को कहां से मिलती है तो हम देखते हैं कि ये जो ताकत है ये 15 प्रतिशत मुठी भर लोग इस तरह से शासन सत्ता पर बैट करके समिधान को बदलने की बात करते हैं तो ये ताकत उन्हें हमारे पिछड़े वर्ग के जो बिके हुए जो नेता है या जो संगठन के करता धरता है वो उन्हें ये खात पानी देते हैं ताकि वो अपना जो गुरूर है उसको कायम रख सके ये जो पिछड़े वर्ग के नेता जिन्हें की समिधान ने एक सम्मान दिया है और ये ही ये सम्मान पाकर के उसी समिधान का अपमान कर रहे हैं जब अपना ही सिक्का खोटा है तो फिर उपाय क्या है पूनपचे पैदा हुए जिन्होंने कभी भी समाज की परवा नहीं की बावा साहब को चुनाओं में हराने वाले मिस्टर काजलोर कर बावा साहब के पास गए चुनाओं जीतने के बाद उन्होंने बावा साहब से आशिरवाद लिया तो बावा साहब ने कहा कि अब तुम तो चुनाओं जीत गए हो मुझे हरा दिया तो अब क्या करने वाले हो तो उसने कहा कि मैं पार्टी जो आदेज देगी वो करूंगा चुन कर गए समाज की सीट से और वो काम करेंगे पार्टी के दलालों का दलाली का तो इस तरह के दलाल पूना पेक्ट से पैदा हुए हैं और इन्हें ना तो पद की गरीमा का एहसास होता है और नहीं इनको जो जो अधिकार मिला है उसको वो समझ पा रहे हैं सिर्फ ये अपने आका जो ब्रह्मनवादी शक्तिया हैं उनके इशारों पर नाचते हैं उनकी कटपुतली का काम करते हैं मनुवादी प्रतिपल प्रतिशन समिधान के विरोध में सडियंत्र रचते जा रहे हैं और उसमें पिछडों को फसाने के जाल बुनते जाते हैं कभी कर्मकान कभी धर्म की अफीम इस तरह से पिला करके वो उन्हें उस स्वर्गी आनन्द में भाव विभोर कर देते हैं और जो पिछड़े वर्ग की जो पार्टिया हैं जो संगठन के पदाधिकारी हैं उनमें ये ब्राह्मनवादी हमेशा घुसपैट कर लेते हैं इसका एक्जामपल सन 1948 में बाबा साहब ने जब पिछड़ा वर्ग सम्मेलन को संबोधित किया था तो उन्होंने उस समय भी ये बात और एहसास हुई थी उन्हें और उन्होंने कहा था कि ये जो हम जब भी S.C.S.T.O.B.C. एक जुठ होने का प्रयास करते हैं तो ये ब्राह्मनवादी लोग उस संगठन में घुस करके उसको दीमत की तरह खोकला करने में अपनी जान की बाजी लगा देते हैं तो ये इस तरह से जो है ये ब्राह्मनवादी अपना काम बहुत ही सिद्दत से करता है आज पिछडों को कि जो भी पार्टिया है उनमें ब्राह्मनों ने घुस पैट कर ली है और उन्हें अपने एजन्डे के तहट सेट कर रहे हैं और हर कार सविधान के विरोध में करते जा रहे हैं जैसे अभी वर्तमान में हमने देखा कि जो सेंगोल जैसा धार्मिक प्रतीक है जिसको नए संसत भावन में स्थापित किया जो कि समिधान की मूल भावना के खिलाफ है राज्यों को जाती आधारी सर्वे की सहमती पटना हाई कोर्ट के माध्यम से देकर पूरे समिधानिक प्रावधानों का मखोल उड़ाया है EWS अरक्षन इसके पहले भी वक्ताओं ने प्रभोधन सत्र में बतलाया कि जो EWS अरक्षन ये भी एक गैर समिधानिक प्रावधान लाया गया इसी के साथ सिक्षा का बाजारी करण, सरकारी संस्थाओं का नीजी करण, राजनेतिक व्यवस्था का ब्रामनी करण, मीडिया तंत्र का दमन करने का कुछक्र लगातार चल रहा है और देश के प्रधानमंत्री के जो सलाकार है, वो समिधान बदलने की दलिल से पूरा देश इस्तब्ध है जिस प्रधानमंत्री ने समिधान की शपत लेकर देश के नागरिकों के हित में, हित के लिए उन्होंने ये जो है सपत ली थी तो वो उन्ही के संरक्षन में इस तरह की जो बाते हैं, वो कर रहे हैं लेकिन ये जो पिछड़े समाज की जो पार्टिया हैं, उन्होंने अपने स्वार्त के लिए छोटी-छोटी पार्टिया बना ली है जिसमें परिवारवाद है, सुप्रीमोवाद है और ये मूल लिवासी बहुजनों के समयधानी खेतों से इन्हें कोई मतलब नहीं है और नहीं इनके लाब से या लाभानी से इनको कोई मतलब नहीं है नहीं हमारे जो महामानव हैं, जिन्होंने इस देश को बनाने में अपना पूरा जीवन लगा दिया उनकी भी उन्हें कोई परवाह नहीं है तो ये जो छोटा सा जो तुछ स्वार्थ है व्यक्तिगत्स्वार्थ है पारिवरिक स्वार्थ है इन लोगों का इस स्वार्थ के तहर ये लोग इनको बस एक विधायक बन जाए या इनके परिवार का कोई मंत्री बन जाए उसका पद हासिल हो जाए तो इसके लिए ये जो है समझवता करते हैं और उनको मजबूत बनाते हैं तभी उन्हें ये ताकत मिलती है कि वो खुले आम सविधान को बदलने की बात करते हैं ये लोकतंत्र की बजाए ताना साही और सविधान की बजाए मनुष्पनित का विधान समता की बजाए देश में सामाजिक विशमता और आर्थिक विशमता को बढ़ावा दे रहे हैं ऐसे नेता और संगठन के साथ हमारे मूलनिवासी बगुजन समाज को कैसे निपटना है इसके लिए सम्मानित वक्तागण हमारे बीच में हैं और मुझे उम्मीद है कि इस विशे पर चर्चा से हमारे सामने एक समाधान प्रस्तुत होगा और उसका समाधान का मार्ग प्रस्तुत हो करके हम उस पर चिंतन मनन करेंगे तो मैं कहना चाहूंगी कि कौन कहता है आस्मा में सुराख नहीं होता कौन कहता है आस्मा में सुराक नहीं होता एक पत्थर तो तबियत से उचालो यारो जै भीम जै मोलनिवासी जै भारत जै समिधान